नमस्कार फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है businessvala hindi में। तो एक नया वीडियो में लेकर आया हूँ और ऐसे ही बिज़नेस के रिलेटेड वीडियो इस चैनल पर आते हैं, तो इस चैनल को पहले सब्सक्राइब कीजिए। और अभी मैं बिज़नेस के बारे में आपको बताता हूँ। तो ये बिज़नेस है जूना का बिज़नेस, सही जूना दोस्तों। हर दिन हम लोग घर में जो यूज़ करते हैं जूना, तो उसका मैन्युफैक्चरिंग का, पैकेजिंग का हम लोग बिज़नेस के बारे में अभी देखने वाले हैं। तो ये जो बिज़नेस है तो इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, रॉ मटेरियल की डिमांड बहुत ज़्यादा है, जो पैकेजिंग करके हम लोग जो बनाते हैं उसकी भी डिमांड बहुत ज़्यादा है। और इसके लिए सिर्फ आपको 20 से तीस हज़ार रुपये इतने कॉस्ट की मशीन लगती है। सिर्फ बीस तीस हज़ार मशीन के लिए आपको इन्वेस्टमेंट लगती है। पाँच हज़ार रुपये का आपका इसमें रॉ मटेरियल रहता है। तो टोटल हमारा अगर बीस हज़ार की मशीन पकड़ेंगे तो पच्चीस हज़ार रुपये इतना सिर्फ इन्वेस्टमेंट आपको इसमें लगता है। और हम लोग पैकेजिंग जो करते हैं वो बारह पीस की पैकेजिंग करते हैं, कम भी करते हैं ज़्यादा भी करते हैं। हम लोग का एवरेज अभी आ, मतलब बारह पीस की पैकेजिंग पकड़ते हैं। तो बारह पीस की पैकेजिंग आप, आप करते हैं तो उसके लिए आपकी कॉस्ट जो पड़ती है आपको वो पड़ती है पैंतीस रुपये, थर्टी फाइव रुपीज़ इतने आप इतने आपको कॉस्ट पड़ती है उसके उसके पीछे। और एक स्क्रबर हम लोगों को पड़ता है तीन रुपये इतने में पड़ता है। और उसको हम लोग बेचते हैं दस या पंद्रह हज़ार रुपये मार्केट में, मतलब रिटेल का जो मार्केट है तो उस उस उसमें दस पंद्रह रुपये इतना हम लोगों को उसका भाव मिलता है। तो ये भी क्वालिटी के अनुसार रहता है, बड़ा स्क्रबर रहता है उसकी ज़्यादा प्राइस रहती है, छोटी की कम रहती है। तो ये एवरेज मैंने आपको बताया। तो इसकी प्रोसेस थोड़ा मैं आपको बताता हूँ कि इसका पैकेजिंग आपको कैसे करना है, प्रोसेस क्या है उसकी। तो सबसे पहले जो स्टेप है तो उसमें आपको डाई फिट करनी है मशीन में। तो डाई फिट करने के बाद आपको ब्लिस्टर फिट करना है और ब्लिस्टर फिट करने के बाद आपको मशीन चालू करनी है। तो मशीन आप जब चालू करोगे तो मशीन गर्म होने लगेगी। वो मशीन गर्म होने के बाद आपको उसमें शीट डालनी है, मतलब जो शीट है तो वो आप इंडिविजुअल आपके ब्रांड की भी बना सकते हैं और उधर ब्रांड की भी आप यूज़ कर सकते हैं, आपके हिसाब से है वो। तो ये आपको लगता है। तो शीट आपको इसमें डालने के बाद मशीन सिर्फ दो तीन सेकेंड तक बंद रख बंद करनी पड़ती है आपको। तो तीन सेकेंड आपको बंद करने के बाद आपको मशीन फिर फिर से खोलनी है और आपका जो प्रोडक्ट है वो तैयार होकर उसमें से बाहर आता है। और वो जो पैकेजिंग है वो बारह स्क्रबर का पैकेजिंग आपको तैयार मिलता है ये सिर्फ तीन चार चार स्टेप में। तो इतना इजी प्रोसेस है इसके पैकेजिंग का, छोटा बच्चा भी कर सकता है और इसमें प्रॉफिट बहुत ज़्यादा है। तो अभी हम लोग प्रॉफिट की तरफ बढ़ते हैं कि इसमें प्रॉफिट हम लोगों को टोटल कितना आता है और प्रॉफिट का कैलकुलेशन कैसा है, तो वो मैं अभी थोड़ा सा आपको बताता हूँ। तो ये जो प्रॉफिट का कैलकुलेशन है वो मैं आ, मतलब जो हमारे जो भाई है वो होलसेल में करने वाले हैं तो उनके लिए रिटेल का इसमें आ, मतलब कैलकुलेशन नहीं है। तो होलसेल में अगर हम लोग बेचेंगे तो आठ रुपये इतने में अगर हम एवरेज बेचेंगे तो कम ज़्यादा इसमें भी रह सकता है। तो मैं आठ रुपये इतना पकड़ता हूँ। आठ रुपये में अगर आप बेचेंगे तो एक पैकेट में लगभग बारह पीस रहते हैं, तो उसके हिसाब से हम लोग आठ रुपये इतना एक पीस का कॉस्ट हम लोग अगर पकड़ेंगे, एक स्क्रबर का कॉस्ट पकड़ेंगे तो नाइन्टी सिक्स रुपये इतने हम लोगों को बारह स्क्रबर के पड़ेंगे, एक पैकेट के पड़ेंगे। उसमें से हमारा खर्चा है वो पैंतीस रुपये है, थर्टी फाइव रुपीज़ खर्चा हम हम लोगों का है। तो वो हम लोग नाइन्टी सिक्स में से माइनस करेंगे तो हम लोगों को सिक्सटी वन रुपीज़ इतना हम लोगों को प्रॉफिट निकलेगा। तो हम लोग एवरेज सिक्सटी रुपीज़ इतना हम लोग प्रॉफिट पकड़ते हैं। तो एक दिन में आप होलसेल में करोगे तो बहुत ज़्यादा आपका चांसेस रहता है कि आप बहुत अच्छी सेल कर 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 सकते हो, क्योंकि हमारा जो लोकल मार्केट रहता है, लोकल ग्रोसरी स्टोर्स आप हमारे गांव में या फिर इधर उधर जो स्टोर्स रहते हैं, तो वो एक एक गांव में दो दो चार चार स्टोर्स रहते हैं। तो आप लोगों ने अगर पाँच दस बीस गांव अगर आपने अगर किए सिर्फ, तो आपका सौ इतना क्वांटिटी आसानी से सेल हो जाएगा होलसेल में। तो अगर आप सौ क्वांटिटी इतना सेल करोगे तो आपको छः हज़ार रुपये इतना एक दिन का प्रॉफिट निकलेगा। और ये अगर हम लोग महीने का पकड़ेंगे तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये इतना हम लोगों को एक महीने का प्रॉफिट इसमें से निकलेगा। तो इसका अगर आप लोग थोड़ा सा अच्छा प्रॉपर बिजनेस करते हो तो उसमें खर्चा भी आपको थोड़ा पड़ेगा। तो वो खर्चा किस किस चीज़ के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिए थोड़ा सा खर्चा पड़ेगा, लाइट के लिए थोड़ा सा खर्चा पड़ेगा। अगर आप लेबर ऑप्शनल है, पर अगर आप लेबर रखेंगे तो उसका थोड़ा सा खर्चा पड़ेगा आपको। और जो हमारा मतलब स्टोर है या फिर हमारा जो एक रूम है, एक उधर आप मैन्युफैक्चर करते हो, तो अगर आपने भाड़े पर लिए तो उसका थोड़ा सा खर्चा पड़ेगा उसमें। तो तीस हज़ार रुपये इतना हम लोग अगर खर्चा पकड़ेंगे तो महीने का एक लाख पचास हज़ार रुपये इतना आपको प्योर प्रॉफिट इसमें से निकलेगा। तो ये निकलने के बाद जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है, आप इंडिविजुअल बहुत सारे स्टोर्स पे जाके, ग्रो ग्रोसरी स्टोर्स हो गए, मॉल हो गए, सुपर मार्केट हो गई, जित जितने आपके पास ऑप्शन है उधर जाके आपको मार्केटिंग करनी है। और प्राइस आप जितनी कम रखोगे उतने सेल्स आपके ज़्यादा आपको मिलेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। आप जितने ज़्यादा इसमें प्राइस कम रखेंगे उतने ज़्यादा आपको सेल्स बढ़ेंगे और आपके कस्टमर भी बढ़ेंगे। तो ये बिज़नेस आपको कैसा लगा वो कमेंट में लिख दीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो लाइक कर दीजिए और businessvala hindi चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।